हे गाइस, कैसे हैं आप सब? So I
That is for M E G one. और ऐसा नहीं है कि मैं एम ई जी वन को डिस्कस कर रही हूँ तो टू और थ्री को नहीं करूँगी, उनको भी करूँगी, बट हम पे देख के ही आपको समझ में आ गया होगा कि इसमें हम डिस्कस करेंगे how to deal with questions, कि क्वेश्चंस आएंगे उनको और आरटीसी को कैसे डील करेंगे और कैसे क्वेश्चन को अटेम्प्ट करेंगे और how to score good marks, कैसे स्टेप बाय स्टेप आपको लिखना है। एंड आफ्टर that इसमें मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट पोइट्रीज़ बताऊंगी। आपको अगर आपने सिलेबस देखा है तो one twenty, one hundred twenty plus जो पोइट्रीज़ हैं आपकी एम ई जी वन में, बट जो इंपॉर्टेंट है ट्वेंटी थर्टी हम उसको डिस्कस कर लेंगे और उनमें से भी, और ऐसा नहीं है कि ये जो लिस्ट बनाई है आपने देखा इस वीडियो की डिमांड बहुत दिन से है, बट, अ, एक थोड़ा टाइम पीरियड के बाद मैंने इसको बनाया है, क्योंकि इसको बनाने के लिए मैंने टू थाउजेंड इलेवन से लेके टू थाउजेंड ट्वेंटी जून तक का पेपर एनालाइज किया है। आफ्टर that मैंने इन पोइट्रीज़ को असेंबल किया है। सी फ्रेंड्स, अगर मैं चाहूँ, अगर मैं चाहती तो मैं ऐसे ही इधर उधर देख के और कोई भी दस क्वेश्चन लिख के आपको एक वीडियो प्रेजेंट कर देती, but you know if you are trusting on me तो मेरी पूरी ड्यूटी है कि मैं आपको एक प्रॉपर तरीके से एनालाइज करके जो, जो भी मटेरियल दे रही हूँ। So this is one of that. अगर हम इसकी बात करें और कुछ पर्सनल क्वेश्चंस जिसमें मैं बाद में डिस्कस करूँगी। So how to deal with questions, इसमें दो तरीके का पेपर आता है, एक क्वेश्चन आता है, दूसरा आरटीसी आता है। अगर क्वेश्चन आए तो उसमें मुझे कुछ बताने की ज़रूरत नहीं है, ये जो पेपर है वो एम ई जी फोर से डिफरेंट होगा। एम ई जी फोर में हम पॉइंट्स पे फोकस करते थे, लेकिन यहाँ पे जब क्वेश्चंस आएंगे तो आप क्या करेंगे, पैराग्राफिक फॉर्म में लिखेंगे और जो चीज़ें इंपॉर्टेंट है जैसे राइटर का नेम हो गया, पोएम का नेम हो गया, कितने स्टांजाज हैं, कितनी लाइन्स हैं, उसमें मेन चीज़ क्या बताई है, love affair, sexual love, physical love, जो भी इंपॉर्टेंट चीज़ है उसको आप अंडरलाइन करेंगे और आप पैराग्राफिक फॉर्म में लिखेंगे इसको। क्वेश्चन के भी दो पैराग्राफ बना लीजिए, एक में थोड़ा सा पोइट के बारे में, उसके बाद आप पोएम का जो भी समरी वमरी लिखते हैं वो सारा लिख लीजिए। अगर आपको पोइटिक डिवाइस याद रहती है तो आप आंसर में अपने पोइटिक डिवाइस भी प्रेजेंट कर लीजिए। ये तो बात हुई क्वेश्चन की। जो क्वेश्चंस आते हैं, अगर क्वेश्चंस आते हैं it means that you are lucky, क्योंकि क्वेश्चंस में मार्क्स लेना बहुत आसान होता है। और जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं यूनिट नंबर वन चौंसठ से लेके आपका टेन यूनिट तक, उनको सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मिल जाएंगे। हार्डली फिफ्टीन क्वेश्चंस मैंने सेलेक्ट किए हुए हैं जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर के बेस पे हैं, और उन्हीं फिफ्टीन को मैं कराऊंगी। एंड I am sure उन फिफ्टीन में से आपको एक अच्छा खासा क्वेश्चन देखने को मिलेगा पेपर में। ये तो बात होगी क्वेश्चंस की, वो बहुत आसान होते हैं। अब बात आती है आरटीसी की। जब आरटीसी आए तो आपको कैसे मैसेजेस आते हैं, ma'am how to find RTC की कौन सी जो लाइन्स है वो किस पोएम में है। सी, इसका एक ही तरीका है कि आपको जितनी भी इंपॉर्टेंट पोइट्रीज़ के नाम मैं अभी मेंशन करूँगी, आप उनको एक एक दो दो बार गो थ्रू कर लीजिए, एक बार देख लीजिए। उसके बाद जब वो पोएम आपके सामने आएगी ना तो आप उसे डेफिनेटली फाइंड आउट कर लेंगे। थोड़ा सा अपने ऊपर ट्रस्ट रखिए, मुझे आप पे है तो आपको तो अपने आप पे होना ही चाहिए। अगर आप उसे दो बार भी पढ़ लेंगे किसी भी पोइट्री को तो आपको ना वो लाइंस देखते ही माइंड में आ जाएंगी, या फिर हो सकता है मेरे वर्ड्स आपके कान में सुनाई देने लगे, राइट। सो अब हम बात करते हैं how to attempt कि हमें क्वेश्चन को कैसे अटैम्प्ट करना है। तो अगर क्वेश्चन आए तो इसके बारे में मैंने डिस्कस कर लिया है कि आपको कैसे अटैम्प्ट करना है। क्वेश्चन आपका बिल्कुल सिंपल सीक्वेंसिंग फॉर्म में चलेगा, जैसे कि आप नॉर्मली कोई भी क्वेश्चन लिखते हैं। अब बात आती है आरटीसी की, और क्वेश्चंस पे मैं ज़्यादा अभी इसलिए भी नहीं बोल रही हूँ क्योंकि क्वेश्चंस को मैं सेपरेट सेपरेट वीडियो आपको प्रोवाइड करूँगी यूनिट वाइज, यूनिट वन के कौन से क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं और ईयर के साथ में मेंशन करूँगी, आप देख लीजिएगा। अगर जो कुछ स्टूडेंट्स होते हैं ना कि नेट पे चेक करना, तो आप सर्च करके देख लीजिएगा, वो क्वेश्चन आपको उस ईयर में, पर्टिकुलर ईयर में मिलेगा, राइट। आरटीसी पे फोकस कर रही हूँ क्योंकि इसमें हम आरटीसी को थोड़ा सा देख लें कि कौन सी बेसिक पोइट्रीज हैं। जो पोएम है, सपोज कोई भी पोएम आपकी आती है आरटीसी में, सबसे पहले तो आपको फाइंड आउट करना है कि वो जो आरटीसी है वो आई कहाँ से है। मैंने आपको बोला पोएम दो बार पढ़ लेना, जितनी भी पोएम्स अब अपलोड होंगी मेरे चैनल पे ग्यारह बारह तारीख तक, सारी इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को ही मैं करूँगी, क्योंकि सो पोइट्री कंप्लीट करने से वो होता है ना, स्मार्ट स्टडी करना है हमको। तो स्मार्ट स्टडी यही है कि जो रिपीटेड हैं, जो बार बार हैं, जो बंच में आ रही हैं, उन्हीं को डिस्कस करेंगे। So be trust on yourself and trust on me if you can. और सो now सबसे पहले फाइंड आउट करने के बाद आपको लिखना है इंट्रोडक्शन। लिखते ना, इंट्रोडक्शन में आप क्या लिखेंगे, इसको फोर पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। सबसे पहले पार्ट में लिखेंगे आप इंट्रोडक्शन पोएट का, कि कौन से पोएट है कौन से नहीं है। जैसे कि आप एग्जाम्पल के लिए प्रोथैलेमियम पोएम की लाइन आई हुई है तो आप लिखेंगे इसको किसने दिया है, स्पेंसर ने दिया है, और पोएम का नेम। नेक्स्ट पैराग्राफ में आप मेंशन करेंगे पोएम को बिल्कुल शॉर्ट में कि इस पोएम में क्या बताया गया है, यहाँ पे पोएट को इनवाइट किया गया था जो सॉमरसेट की डॉटर्स थी उनकी वेडिंग के लिए, और उन्होंने ये पोएम लिखी है वहाँ पे जाके, और ये एक डिमांडिंग पोएम थी जो कि स्पेंसर को बोला गया था कि आप लिखिए। जो थर्ड पैराग्राफ है उसमें आप लिखेंगे बॉडी। बॉडी मतलब वो जो चार लाइनें आपको दी गई है ना, चार पांच जितनी भी लाइनें आएंगी उन लाइंस में बेसिकली उन लाइन का मीनिंग्स क्या है उसको लिखिए। According to the Spenser on the above lines this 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 and this, वो आप मेंशन करेंगे। उसके बाद जो आपका फोर्थ पैराग्राफ होगा that is your devices, कि उस चार लाइन में कौन सी डिवाइस यूज़ किया गया। अब आप सोच रहे होंगे डिवाइसेस को हम फाइंड आउट कैसे करें। देखो आप पोएम की समरी से, समरी को छोड़ के जो भी एक्स्ट्रा लिखेंगे, आपकी राइम स्कीम हो गई, आपका सिलेक्शन ऑफ वर्ड हो गया, उसमें इमेजरी का यूज़ किया है कि नहीं किया है, उसमें लव को प्रेजेंट किया है, उसमें मेटाफर का यूज़ किया है, ठीक है, या फिर सिमिली का यूज़ किया है, एज लाइक जैसे बोलता है ना कि जो मेरी ब्राइड है या जो ये डॉटर्स हैं वो बहुत क्यूट है, उनको लेडा और स्वैन से कंपेयर किया है जो ब्यूटीफुल होती है। तो जहाँ पे भी ये सारी चीज़ें जो पोएम की समरी को छोड़ के जो भी एक्स्ट्रा चीज़ें हैं that is all your poetic device, right. उसमें जो चीज़ें यूज़ की गई हैं आपको याद रहता है तो लिख दीजिए, नहीं रहता है तो उसके बाद आप क्या कर देंगे, वो चार लाइन को एक्सप्लेन तो आप हार्डली फोर सिक्स लाइन्स में ही कर देते हैं जो आपको पेपर में दिया होता है। लेकिन आरटीसी देने का मोटिव क्या होता है कि जो चेकर है वो आपसे जानना चाहता है, जो एग्जामिनर है वो आपसे जानना चाहता है कि आपको पोएम के बारे में पता है किसने क्या पोएम है ये, आपको पोएट के बारे में लिखा है और इसकी बॉडी जो इन चार लाइनों में बताया है और डिवाइसेस। अगर डिवाइसेस नहीं आते तो परेशान नहीं होना है। उसके बाद उस चार लाइन को एलाबोरेट करने के बाद आप कंप्लीट पोएम की समरी लिख देंगे।
कि कंप्लीट पोएम में क्या है, और अगर आपको क्रिटिकल एनालिसिस आता है तो आप उसको लिख दीजिए। ये एक सबसे बेस्ट तरीका होता है जब आपको, आप कहते हैं ना सिक्सटी प्लस मार्क्स अज्यूम करने हो या सिक्सटी से सेवेंटी के बीच में आना हो, तो आपको अपने आंसर को इस तरह प्रेजेंट करना है। पहले पोएट, उसके बाद पोएम, उसके बाद फिर मेन बॉडी जो वो चार पांच लाइनें दी है उनको इलेबोरेट करो, आफ्टर दैट पोएटिक डिवाइसेस, और अगर आपको नहीं आता पोएटिक डिवाइसेस तो उसके बाद आप उसकी समरी स्टार्ट कर दो। This is the best way to present answer. और अगर आपको सिर्फ पास होना है तो मेरा यही है कि आप पोएम सुनते हैं, पोएम देखते हैं, उसकी समरी लिख दो। समरी लिख के आ जाते हैं तो बोलते हैं मैम हम सिर्फ पास हुए हैं, और IGNOU में पासिंग मार्क्स भी फोर्टी मार्क्स का आई थिंक श्योरिटी है कि फोर्टी मार्क्स का ही है, सौ में से आपको चालीस नंबर आने चाहिए पासिंग के लिए भी। तो मैंने बता दिया अगर आपको सिर्फ पास होना है तो आप समरी देख के जा सकते हैं, लेकिन अगर आपको एक अच्छे मार्क्स लेना है, आप नेट के लिए सोच रहे हैं, I hope you all are intelligent और आप सब इस फील्ड में अपना फ्यूचर बनाना चाहते हैं और इंग्लिश आपका पैशन होगा, तो आप इस, इस तरीके से अपने आरटीसी को प्रेजेंट कर कीजिए। आई एम श्योर कि आपको सिक्सटी परसेंट से तो कम मार्क्स बिल्कुल नहीं मिलेंगे, आप उससे ऊपर ही जाएंगे, राइट। अब स्क्रीन पे है आपकी कुछ इंपॉर्टेंट पोइट्रीज़, और ये पोइट्रीज़ मैंने बहुत सिलेक्शन, आप कह सकते हैं मैंने 2011 से लेकर 20 तक के पेपर देखने के बाद लिखा है। और ये जितनी भी पोएम्स हैं या तो इन पे आरटीसी पे क्वेश्चन आया हुआ है या फिर क्वेश्चन की फॉर्म में क्वेश्चन आया हुआ है, बट इन्हीं पे आया हुआ है। तो तब तक के बीच में जितनी भी पोएम्स पे क्वेश्चन है वो पोएम्स यहाँ पे हैं, जैसे कि चौसर के प्रोलोग से आया हुआ है, नन प्रीस्ट टेल पे आया हुआ है। इसको डिस्कस करने से पहले मैं आपको एक बात और बता दूँ, इस यूनिट में ये जो एम ई जी वन है British Poetry, इसमें आप किसी भी एक यूनिट को इग्नोर नहीं कर सकते, क्योंकि यहाँ पे जब आरटीसी देते हैं ना तो वो ऐसे देते हैं कि चौसर की ही दो पोएट्रीज में से सिलेक्शन करना है आपको। जैसे कि क्वेश्चन वन दे दिया, इसका प्रोलोग का आरटीसी दी हुई है और इसी के और में जो क्वेश्चन पूछा हुआ है वो नन प्रीस्ट टेल से पूछा हुआ है। इसका मतलब क्या है कि चौसर के ही दोनों पोएट्रीज में से आपको सिलेक्शन करना है। फिर स्पेंसर के ही प्रोथैल्मियम और एपिथैल्मियम दे दी और ये क्वेश्चन आया हुआ है एग्जैक्ट, तो यहाँ पे भी यही है कि आपको उनमें से किसी एक का सिलेक्शन करना है, तो आपको यूनिट इग्नोर नहीं करना है, ठीक है, यूनिट इग्नोर नहीं करना, बस इंपॉर्टेंट पोएट्रीज पे फोकस करना है। और इसमें आपको दस क्वेश्चन आएंगे, अगर आरटीसी आती है तो, पोइट्री आती है तो दस आएंगे, और दस के साथ एक क्वेश्चन वन होगा, उसके साथ और फिर दूसरा क्वेश्चन, क्वेश्चन टू, फिर और फिर दूसरा क्वेश्चन। हर क्वेश्चन में आपको दो क्वेश्चनों में से एक करना होगा, ठीक है। अब आप कभी-कभी पूछते हैं कितने पेजेस लिखे, आपको मुझे लगता है तीस या बत्तीस शीट्स पेजेस की वो शीट मिलती है। दस क्वेश्चन को आप कर लीजिए कितने में करेंगे, मतलब एक पोएम आपका तीन पेज होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि एक पोएम बहुत अच्छे से आती है तो उसमें आपने फोर फाइव लाइन्स लिख दिया और दूसरी के लिए एक ही पेज। इक्वल इंपॉर्टेंस दो, क्योंकि मार्क्स आपको इक्वल ही मिलने हैं सब में। ऐसा नहीं है कि एक दस नंबर की आरटीसी आई है और आप उसमें पाँच या छः पेजेस लिखेंगे तो आपको बारह नंबर मिल जाएंगे, ऐसा कभी होता है? नहीं होता। तो इम्पो-, मतलब होता है ना, स्मार्ट स्टडी क्या कहती है कि इक्वल जो क्वेश्चंस हैं उनको इक्वल पेजेस में डिवाइड कर दो और इक्वल इंपॉर्टेंस दो हर क्वेश्चन को। और सबसे पहले वो क्वेश्चन अटैम्प्ट करो जो आपको सबसे अच्छे तरीके से आता हो, प्रॉपर तरीके से आता हो, ताकि एग्जामिनर का जो माइंड है वो सेट हो जाए दैट यू आर इंटेलिजेंट और आपको सब कुछ आता है और आप सब कुछ पढ़ के आए हैं।
अब कुछ इंपॉर्टेंट पोइट्रीज़ की बात करते हैं, वो है जैसे कि चौसर का प्रोलोग, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, नन प्रीस्ट टेल, प्रोथैल्मियम और एपिथैल्मियम, सोनेट 77। स्पेंसर की ये तीनों बहुत इंपॉर्टेंट हैं और इन तीनों में से ही आपको देखने को मिलेगी पेपर में। ये तो प्रोथैल्मियम आएगा, एपिथैल्मियम आएगा, सोनेट 77। क्वेश्चंस आते हैं तो प्रोथैल्मियम और एपिथैल्मियम से आते हैं। चौसर पे क्वेश्चन आते हैं तो प्रोलोग और नन प्रीस्ट टेल पे आते हैं, वो क्वेश्चन हम बाद में डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट आपकी गुड मोरो है, इस पे क्वेश्चन आ जाता है, एक दो बार आया है, मैंने यहाँ पे मेंशन किया है। ट्विकनम गार्डन को बिल्कुल इग्नोर मत कीजिएगा, ये भी कई बार रिपीट किया गया है। टू his कोई मिस्ट्रेस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, टू his कोई मिस्ट्रेस, इसके ऊपर क्वेश्चन भी आता है पर्टिकुलर और इसके ऊपर आरटीसी भी आती है। The garden और पुली, पुली तो एक ऐसा टॉपिक है जिसको बिल्कुल इग्नोर नहीं कर सकते। On the morning of Christ nativity, nativity और मैकफ्लेकनोय, मैकफ्लेकनोय पे पोइट्री भी आती है, क्वेश्चंस भी आते हैं और आप कह सकते हैं एग्जामिनर को इन टॉपिक से बहुत ज़्यादा प्यार है, right. An epistle to doctor Arbuthnot, ये भी क्वेश्चन है। The tiger, lamb और चिमनी स्वीपर, इनमें से आपको एक क्वेश्चन जरूर मिलेगा देखने को, चाहे टाइगर पे आए, चाहे लैम्ब पे आए, चाहे चिमनी स्वीपर पे आए। कुबला खान, कुबला खान को भी स्किप नहीं करना, कुबला खान पे आरटीसी क्वेश्चंस दोनों आते हैं, कभी कोई शॉर्ट नोट भी आ जाता है इसके ऊपर, बहुत इंपॉर्टेंट है। The triumph of my life PV Shelley का है, इस पे क्वेश्चन भी आता है और आरटीसी भी आता है। क्वेश्चन कैसे भी आ सकता है, discuss the triumph of life, explain करो, इसकी क्वालिटीज़ बताओ, इसके थीम्स बताओ। बस मेनली क्या है, आपको the triumph of my life question दिख गया, it means what कि आपको सारा इलेबोरेट करना है जो भी मैं आपको वीडियो प्रोवाइड करूँगी, या फिर जो भी आपको पोएम की समरी आती है आप पूरा लिख डालिए। गॉब्लिन मार्केट, गॉब्लिन मार्केट पे भी आता है। नेक्स्ट है आपका 21 जो क्वेश्चन है, that is your blessed damosel. Blessed damosel है, ये भी दो तीन बार, अ, मैं कह सकती हूँ चार पाँच बार रिपीट हो चुका है। प्रोफेरियाज लवर ये भी रिपीट करता है। No second Troy, no second Troy तो एक ऐसा क्वेश्चन है जो शॉर्ट नोट में, आरटीसी में क्वेश्चन पे आता ही आता है। वेस्टलैंड, वेस्टलैंड की इंपॉर्टेंस आप इस बात से समझ सकते हैं कि शायद ही किसी साल में इस क्वेश्चन को इग्नोर किया जाता है, अदरवाइज आरटीसी में आ जाता है, नहीं तो क्वेश्चन में आ जाता है। Easter 1916, mister Blinne, church going daddy, daddy is also very important on the question और आरटीसी दोनों पॉइंट ऑफ व्यू से। फ्रा लिपो लिपि और डिजेक्शन एंड ओड, ये 30 पोइट्रीज हैं। तो अगर आप इस चैनल के साथ, मेरे चैनल के साथ कनेक्ट रहते हैं, कुछ पोइट्रीज ऑलरेडी आपको मिल जाएंगी और जो नहीं है, जितनी है आप उतनी प्रिपेयर कीजिए। आप नेक्स्ट नेक्स्ट के लिए मैसेज करते हैं, जितनी है पहले आप उसको तो बहुत स्ट्रॉन्गर तरीके से कीजिए। और पोइट्रीज जितनी भी इंपॉर्टेंट है वो सारी पोइट्रीज इस चैनल पे मिल जाएंगी और जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं, क्योंकि देखो आरटीसी में मैं नहीं कह सकती कि बस ये चार लाइन कर लो, यही हो सकता है कि वेस्टलैंड का एक बार कोई ऊपर वाला पैराग्राफ दिया हो, नेक्स्ट ईयर में उसका नीचे वाला पैराग्राफ दिया हो, ठीक है। तो मतलब कंप्लीट करना बहुत ज़रूरी है उसको। और वेस्टलैंड को तो बिल्कुल, अब आप सोच रहे होंगे कि मैंने कुछ पोइट्रीज पे ये टिक लगाया हुआ है कि ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो कुछ, कुछ स्टूडेंट्स ऐसे भी होते हैं जिनको सिर्फ पास होना है, वो बोलते हैं मैम हम बिल्कुल लास्ट मोमेंट पे हैं, एक दिन है हमारे पास टाइम नहीं है। उसका रीज़न हो सकता है वो मैरिड हैं या जॉब करते हैं या बहुत स्ट्रगलिंग लाइफ है उनकी। I respect everyone. तो यहाँ पे मैंने उनके लिए किया है कि जो बिल्कुल, जिनके पास बिल्कुल टाइम नहीं है वो इन पोइट्रीज़ को करके जा सकते हैं।
जिन पे टिक लगा हुआ है। और जो सिक्सटी प्लस मार्क्स लेना चाहते हैं, you know अच्छा स्कोर करना चाहते हैं, नेट के लिए सोच रहे हैं और INGLISH उनका पैशन है, उनके लिए कि आप इन थर्टी पोएट्रीज़ को कर लीजिए, प्लस जो क्वेश्चंस मैं आपको कराऊंगी आप उनको कर लीजिए, आपके सिक्सटी सेवेंटी मार्क्स कहीं नहीं गए हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसमें हमने डिस्कस कर लिया है अभी। और जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर हैं, that is very important. Previous year के क्वेश्चन पेपर्स मैंने इसमें इंक्लूड नहीं किए हैं, हालांकि मैंने शॉर्ट में यहाँ पे आपको बता दिया ये पोएट्रीज कितनी इंपॉर्टेंट है, बट मैं आपको एक क्वेश्चन पेपर, पेपर का भी वीडियो प्रोवाइड करूँगी ताकि आप वहाँ पे देख सकें कि ये जो क्वेश्चंस मैंने यहाँ लिखे हैं, जो पोएट्रीज मैंने मेंशन की हैं, वो मैंने कितना एनालाइज करने के बाद की हैं। अब आप इस वीडियो को देखने के बाद वो जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर की मैं वीडियो डालूंगी, वहाँ पर आपको समझ में आ जाएगा कि उन पेपर में कोई भी ऐसा क्वेश्चन नहीं आया जो इन पोएट्रीज से अलग हो। तो आप कनेक्ट रहिए और एक अच्छी प्रिपरेशन स्टार्ट।
अगर ये वीडियो आप जो नए सब्सक्राइबर हैं, हो सकता है कोई इस वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहा हो, तो अगर आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो आप इसे सब्सक्राइब कर लीजिए अपने बेनिफिट्स के लिए, अपने एग्ज़ाम पर्पज़ के लिए। और जो हम कह सकते हैं कंटिन्यू जुड़े हुए हैं, जैसे कि मैं फोर्टी फिफ्टी स्टूडेंट्स के नाम भी बता सकती हूँ that they are messaging me every day. बहुत अच्छा लगता है जब आपके वो मैसेजेस आते हैं, you know it's like a pleasure कि जब हम नर्सरी के जी क्लास में थे और टीचर वेरी गुड लिखती थी, this kind of pleasure for me. So thank you all for your love, right. और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे उसमें।